हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग। आज देखिए हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं क्लास 10 का NCERT chapter 7 का Coordinate Geometry, और इसमें भी हम Ex7.1 के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो आज, और distance formula इसके बेस पे हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो अभी देखिए हमने एक क्वेश्चन यहाँ राइट कर रखा है Ex7.1 का question number 1, find the distance between the following pairs of point. इसमें देखिए कौन कौन से 3 पेयर ऑफ पॉइंट है, 2 3 4 1, माइनस फाइव सेवन, माइनस वन वन थ्री, ए बी और minus A minus B. One by one distance formula का यूज करके हम इन दोनों पेयर ऑफ पॉइंट जो है उनके बीच के डिस्टेंस को जो है सॉल्व करेंगे। तो आइए बच्चों हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 का पार्ट 1, ठीक है ना। पार्ट 1 में आप देखिए तो एक्स वन की वैल्यू कितना दिया हुआ है, ये है 2, वाई वन ये हो जाएगा 3। इसी तरह एक्स टू, इसमें देखिए सेकेंड पेयर में एक्स टू की वैल्यू क्या है, ये 4 है, और वाई टू की वैल्यू क्या, क्या है यहाँ पे 1 है। और बच्चों देखिए distance formula, distance formula आप एक बार देख लीजिए। distance formula जो होता है वो इस तरह है, डिस्टेंस इक्वल टू होता है under root x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square. ये डिस्टेंस का फार्मूला है, इसी फार्मूला का इस्तेमाल करेंगे और इन दोनों जो पेयर्स ऑफ पॉइंट हैं, कोऑर्डिनेट जो दिए हुए हैं, इनके बीच के डिस्टेंस को हम कैलकुलेट करेंगे। तो देखिए वैल्यू रखते हैं, एक्स टू का वैल्यू क्या है यहाँ पे 4 है, राइट करिए 4, एक्स वन की वैल्यू 2 है, 4 माइनस टू स्क्वायर हो जाएगा। वाई टू की वैल्यू देखिए बच्चों यहाँ पे 1 दिया हुआ, वाई वन की वैल्यू माइनस थ्री दिया है, माइनस थ्री हो जाएगा, मतलब 3 दिया हुआ है, वाई वन इक्वल टू, तो वाई टू माइनस वाई यानी वन माइनस थ्री स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है ना। इस तरह से कैलकुलेट करने पे देखिए 4 माइनस टू कितना हो जाएगा, 2 स्क्वायर, और 1 माइनस थ्री ये माइनस टू का स्क्वायर हो जाएगा। इस तरह से बच्चों देखिए 2 का स्क्वायर कितना होता है, 4 होता है, माइनस टू का स्क्वायर भी 4 होता है, यानी ये वैल्यू हो जाएगी अंडर रूट एट। और अंडर रूट एट को अगर राइट करना हो तो लिख सकते हैं 4 इंटू टू, फोर बाहर करेंगे टू, टू अंडर रूट टू, ये आपका आंसर हो जाएगा। ये डिस्टेंस आपका कितना आ गया, Two under root two. Clear है बच्चों? इसी तरह सेकेंड पेयर पे आते हैं। सेकेंड पेयर में देखिए ये माइनस फाइव सेवन और माइनस वन थ्री दिया हुआ है, यानी एक्स वन की वैल्यू अगर देखेंगे सेकेंड में तो माइनस फाइव है, वाई वन की वैल्यू कितना है ये सेवन है। इसी तरह एक्स टू की वैल्यू माइनस वन और वाई टू की वैल्यू थ्री हो गया। फिर से आप distance Formula लगा दीजिए बच्चों। Distance Formula क्या होता है, अभी आपने देखा यहाँ पे x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square. Okay, clear है। एक्स टू की वैल्यू देखिए कितना है, माइनस वन, ठीक है बच्चों, और एक्स वन की वैल्यू कितनी है, माइनस फाइव, तो माइनस माइनस फाइव हो जाएगा, इसका स्क्वायर हो जाएगा, प्लस वाई टू की value three minus seven whole square. ठीक है बच्चों, इस तरह से देखिए यहाँ पे अगर देखेंगे माइनस वन और माइनस माइनस क्या होगा, plus five square, three minus seven कितना हो जाएगा, माइनस फोर स्क्वायर। क्लियर है बच्चों, ये क्या हो जाएगा, फोर स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, यहाँ हो गया माइनस फोर का स्क्वायर। इस तरह से देखिए बच्चों जो वैल्यू आ रही है वो कितना है, ये प्लस फोर का स्क्वायर भी सिक्सटीन ही होगा, माइनस फोर का स्क्वायर भी प्लस सिक्सटीन होगा, दोनों को ऐड करेंगे आ जाएगा under root thirty two. Under root thirty two को क्या लिख सकते हैं, सिक्सटीन इंटू टू, सिक्सटीन को अंडर रूट निकालेंगे फोर आ जाएगा, फोर अंडर रूट टू। ये आपका आंसर हो गया बच्चों, यानी इस केस में डिस्टेंस आपका ये आ गया। क्लियर है? देखिए बहुत ही इजी है, केवल फार्मूले पे आपको क्या करना है, वैल्यू को पुट कर देना है, ऑटोमेटिकली जो है क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। पार्ट थ्री पे आते हैं बच्चों। पार्ट थ्री में देखिए ये वाला है ए बी और माइनस ए माइनस बी, तो एक्स वन कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा, वाई वन कितना हो जाएगा, बी हो जाएगा, एक्स टू की वैल्यू माइनस ए और वाई टू की वैल्यू माइनस बी। फिर से वही डिस्टेंस का Formula आप लगा दीजिए, एक ही Formula डिस्टेंस का देखिए बार बार लगाया जा रहा है, जब पेयर ऑफ पॉइंट्स दिए होंगे तो वो Formula है x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। एक्स टू की वैल्यू देखिए यहाँ पे कितना दिया हुआ है, माइनस ए, एक्स वन की कितना दिया हुआ ए, तो माइनस ए हो जाएगा स्क्वायर, प्लस वाई टू कितना माइनस बी, वाई वन कितना है b, b minus b minus b square हो जाएगा। इस तरह से माइनस दोनों है तो माइनस टू ए हो गया और यहाँ भी माइनस है, minus b minus b minus two b हो गया, इसका भी स्क्वायर कर दिया। तो ये देखिए बच्चों, ये हो जाएगा माइनस टू ए का whole square four a square, और ये हो जाएगा फोर बी स्क्वायर। इन दोनों में अगर चाहें तो आप फोर कॉमन ले सकते हैं। ये हो जाएगा a square plus b square, four को बाहर लाइए, अंडर रूट निकालिए तो ये हो जाएगा two under root a square plus b square, और ये हमारा आंसर हो जाएगा बच्चों। इस तरह से हमने क्वेश्चन नंबर वन में वन टू थ्री तीनों पार्ट एक ही distance Formula बार बार लग रहा है, देख रहे हैं आप लोग। X two minus x one whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, इसको अंडर रूट राइट कर देंगे। कैलकुलेशन करने पे जो वैल्यू आएगी वही इन दोनों पॉइंट के बीच का डिस्टेंस हो जाएगा। क्लियर है बच्चों? तो क्वेश्चन नंबर वन को आप तब तक देखिए ध्यान से, फिर हम क्वेश्चन नंबर टू को भी सॉल्व करेंगे। तो बच्चों एक बार ध्यान से देखिए, इसको सॉल्व करिए। ओके, तो क्वेश्चन नंबर टू हमने यहाँ राइट कर रखा है। क्वेश्चन देखिए रीड करते हैं, find the distance between the point zero zero and thirty six fifteen. Can you now find the distance between the two town A and B discussed in section 7.2। तो देखिए बच्चों यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व करना हमें, तो दो पॉइंट दिए हुए हैं, जीरो जीरो और थर्टी सिक्स और फिफ्टीन। और जो सेक्शन 7.2 में कह रहा है वहां पे भी हम जाएंगे। जब आप NCERT बुक पे पेज को पीछे की तरफ पलटेंगे तो सेक्शन 7.2 देखिए आपकी NCERT बुक में पेज नंबर 100 पे दिया हुआ है, distance Formula दिया हुआ है, और इसमें देखिए ये ऊपर वाला ये डायग्राम दिया हुआ है। इसी डायग्राम को मैंने यहाँ पे बनाया रखा, बनाया हुआ है सेक्शन 7.2 का फिगर 7.1। इसमें इंडिकेट कर रखा है इस तरह से ए और बी दो टाउन, और इस टाउन के बीच का भी डिस्टेंस हमको पता लगाने के लिए यहाँ पे कहा जा रहा है, ठीक है ना। तो हम ये दोनों, ये एक तो फर्स्ट पेयर आप पॉइंट्स ये हो गया। अब यहाँ पे भी देखते हैं कि कोऑर्डिनेट क्या होगा पॉइंट ए और बी टाउन्स के बीच का। तो ये देखिए ये जो है ओरिजिन पे है तो इसका क्या हो जाएगा, जीरो जीरो हो गया है। और यहाँ पे देखिए इस डायरेक्शन में यानी एक्स एक्सिस पे थर्टी सिक्स है तो ये थर्टी सिक्स एक्स का कोऑर्डिनेट हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए ये फिफ्टीन किलोमीटर है तो ये फिफ्टीन हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए zero zero thirty six fifteen ये भी है, और ये भी जो हम डायग्राम से देख रहे हैं फिगर 7.1 पे सेक्शन 7.2 का, इसमें भी जो पेयर्स हैं कोऑर्डिनेट के जीरो जीरो और थर्टी सिक्स और फिफ्टीन ही है, सेम है, यानी दोनों का डिस्टेंस सेम आएगा। पहले हम इसको सॉल्व करते हैं, find the distance between the point zero zero and thirty six fifteen. तो distance Formula बच्चों आप लोगों को पता है, क्वेश्चन नंबर वन में हम लोग यूज कर चुके हैं। सिंपल सा फार्मूला है, x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square. अब इसमें आपको वैल्यू रखनी है, ठीक है ना। तो अब देखिए यहाँ से अगर देखेंगे जीरो जीरो है तो एक्स वन की वैल्यू कितना आ जाएगा जीरो, वाई वन भी कितना हो गया जीरो। इसी तरह एक्स टू की वैल्यू देखिए तो ये थर्टी सिक्स हो जाएगा और वाई टू की वैल्यू यहाँ पे कितना है फिफ्टीन हो जाएगा। इसी वैल्यू को हम यहाँ पे पुट करेंगे तो x two how much thirty six, x one zero square plus y two fifteen minus zero square, यानी ये हो जाएगा thirty six square plus fifteen square. Thirty six का स्क्वायर करने में कितना आएगा बच्चों, मल्टीप्लाई करके देख लीजिए। थर्टी सिक्स का मल्टीप्लाई थर्टी सिक्स में करिए कितना आता है, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, थ्री सिक्स थ्री जा एटीन, थ्री ट्वेंटी वन, और यहाँ पे हो जाएगा सिक्स थ्री जा eighteen, one zero eight, six nine one two. Clear है, वन टू नाइन सिक्स आ जाएगा ये। इसी तरह फिफ्टीन का भी मल्टीप्लाई करेंगे तो टू टू फाइव आ जाएगा, ठीक है बच्चों। अब इन दोनों को ऐड करते हैं, वन टू नाइन सिक्स में प्लस करिए टू टू फाइव, देखिए six five eleven carry one, nine two eleven one twelve carry one, two two four one five, one five two one हो जाएगा। कितना आंसर आ जाएगा, under root one five two one. अब इसका अंडर रूट निकालने का तरीका क्या है, देखिए one five two one under root जो निकालना है इसमें जो है इस तरह से कर लेंगे, दो पेयर बना लेंगे। अब देखिए यहाँ थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा, फोर फोर जा करेंगे सिक्सटीन होगा, इसलिए फोर को नहीं रखते हैं, थ्री थ्री जा नाइन करेंगे, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे जो नंबर लिखेंगे वही नंबर यहाँ पे भी हमको राइट करना रहता है। तो ये सिक्स आ गया, जब भी उतरेगा पेयर उतरेगा, ये थ्री आके यहाँ पे ऐड हो जाएगा, ठीक है बच्चों। अब देखिए नाइन टाइम ही चला जाएगा, नाइन नाइन जा एट्टी वन, एट कैरी, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, एट सिक्सटी टू, ये इस तरह से हमारा ये स्क्वायर रूट आ गया। वन फाइव टू वन का कितना thirty nine, one five two one का वैल्यू हो जाएगा thirty nine into thirty nine, यानी आंसर हमारा आ गया थर्टी नाइन यूनिट, ठीक है ना। ये फर्स्ट केस में है। और सेकंड केस में इसी तरह बच्चों देखिए, टाउन ए का क्या है कोऑर्डिनेट जीरो जीरो, इसका भी है, टाउन बी का कोऑर्डिनेट थर्टी सिक्स और फिफ्टीन, यानी सेम है, तो डिस्टेंस तो यही आएगा। तो फिगर सेवन पॉइंट यानी सेक्शन सेवन पॉइंट टू में भी अगर देखा जाए, in section seven point two the coordinate of town A is zero zero and town B is thirty six and fifteen, same है जो इसका वही इसका। Therefore distance equal to यही सेम हो जाएगा 39, बस यूनिट की जगह किलोमीटर राइट कर लेंगे, ठीक है ना, क्योंकि वहाँ किलोमीटर यूनिट है, ठीक है ना। इस तरह से बच्चों देखिए ये क्वेश्चन नंबर 2 हमने सॉल्व किया। एक तो आपका क्वेश्चन 0 0 36 और 15 के बीच का डिस्टेंस था, डायरेक्टली निकाल दिया हमने। और दूसरा यहाँ पे जो फिगर दिया था सेक्शन 7.2 में, वहाँ पे हमने देखा टाउन ए तो ओरिजिन पे है, 0 0 हो जाएगा, और टाउन बी जो है 36 किलोमीटर ईस्ट और फिर नॉर्थ की तरफ 15 किलोमीटर, यानी इसका एक्स, एक्स एक्सिस पे 36 किलोमीटर, 36 एक्स का वैल्यू हो जाएगा, वाई का 15 हो जाएगा, तो सेम ही आ गया है। तो डिस्टेंस तो सेम हो गया, यूनिट का यहाँ यूनिट हो गया, यहाँ किलोमीटर हो गया। इस तरह से देखिए क्वेश्चन नंबर 2 बच्चों, हमको पूरा विश्वास है आप लोगों को अच्छी तरह समझ में आ चुका होगा, ठीक है ना। ये रफ वर्क है हम लोग के, इसको रफ वर्क में रखिएगा, ठीक है ना। तो देख लीजिए इस क्वेश्चन को बच्चों, और मुझे उम्मीद है आप लोग इसको समझ चुके होंगे। और बच्चों देखिए क्वेश्चन नंबर 1 2 हम लोग सॉल्व कर चुके हैं, और इस तरह वन बाय वन करते हुए हम सारे क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। और आप लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए और फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन लेके। ओके बच्चों।